दे कश्मीर फाइल्स फिल्म को लेकर सलमान को ट्रॉल किये जाने पर मित्थुन्दा करा रहा ऐसा रियेक्शन दे कश्मीर फाइल्स हर रोज रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बनाते हुए लोगों की दिलों को जीत रही है यह फिल्म को लेकर जितनी उम्मीदे थी उससे भी ज़्यादा इस फिल्म ने रिस्पॉंस दिया है जब से यह फिल्म रिलीज हुई है बस तबी से बॉलीवड वालों को काफी घेरा जा रहा है लोग बॉलीवड वालों को काफी खरी खोटी सुना रहे है लोगों का कहना था कि ये लोग इस फिल्म पर क्यों कुछ नहीं बोल रहे क्यों अपना रियक्शन नहीं दे रहे और क्यों इस फिल्म को प्रमूट नहीं कर रहे इसी बीच कुछ लोगों ने बॉलिवूड के खान पर भी निशाना साथते हुए इस फिल्म पर प्रतिक्रिया ना देने पर बहुत कुछ कहा था जिसमें सलमान भी शामिल थे यह जरूरी नहीं कि अगर कोई फिल्म रिलीज होती है तो उस पर प्रतिक्रिया दी जाए लेकिन कुछ लोगों का ऐसा मानना था कि ऐसी फिल्मों पर प्रतिक्रिया देनी चाहिए क्योंकि फिल्म को अच्छा रिस्पोंस मिले और लोगों को कश्मीरी पंडितों पर हुए दर्दनाक हत्याचार के बारे में बता चले और इसी वज़े से लोगों ने बॉलिवूर के कई सितारों पर निशाना साधा था लेकिन यह बिल्कुल गवारा नहीं है जब कोई मिथून चक्रवती के सामने सल्मान की बेज़ ज़ती करे खुद मिथून चक्रवती ने बिग बॉस पंडरा में यह बात कही थी कि सल्मान खान दिल का बहुत सचा और अच्छा है इसलिए इसके बारे में कुछ गलत नहीं सुन सकता इसी के साथ ही अपनी फिल्मों का मजाक उड़ाते हुए मिथून दा कहते है कि उन्होंने 370 फिल्मे की है लेकिन वह दोसों खुद भी नहीं देख सकते यह सुनकर सल्मान खान खुब हसते है जिसमें उनका साथ खुद मिथून चक्रवती देते है और इसलिए जब दे कश्मीर फाइल फिल्म को लेकर लोगों ने सल्मान पर निशाना साथा तब मिथून को यह बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा होगा तो दोस्तों आप क्या सोचते हो इस खबर पर अपनी प्रतीकरिया हमें कमेंट में जरूर बताए